So, um, data collection campaign में आप लोग ने करना क्या है, आप लोग ने फिर अगेन वन मोर टाइम मैं आप लोगों को सारे पॉइंट्स पर पढ़ के बता देता हूँ। Use cost per purchase as main metric, ठीक है। Uh, इस बार आपने जो है कैंपेन जब बनानी है तो आपने डब्ल्यू सी पे रखनी है जैसे पहले रखी हुई थी, लेकिन आपने उस पर कंटेंट व्यूज़ रखा हुआ था, इस बार आपने परचेज रखना है, ठीक है। और, uh, आपने दस एड सेट्स, दस एड सेट्स बनाने विद सिंगल इंटरेस्ट targeting. मैंने जैसे आपको बोला, ठीक है, अगर आप चाहें तो कुछ फ्लेक्स कर लें, कुछ ट्रैक कर लें, लेकिन मैं सिंगल इंटरेस्ट के साथ जाता हूँ। और मैंने जैसे आपको बताया कि this is, um, no way, that is a wrong way, तो different people do in a different way, I do it this way. मुझे इससे ज़्यादा सक्सेस मिला है। Um, क्रिएट टेन एड सेट्स और हर एड सेट में सिंगल इंटरेस्ट एडेड हो। अगर आपको पता चल गया है अपनी, if you sure about it through your previous campaign कि भाई ये मेरी ऑडियंस है एग्जैक्टली और, um, मतलब ये एज ब्रैकेट्स रखनी है या सिर्फ विमेन पे अप्लाई करता है ये प्रोडक्ट, तो फिर आप उधर डेमोग्राफिक्स अपने रिस्ट्रिक्ट कर सकते हो, वरना कीप इट ओपन, ठीक है, ठीक है। अ, डाटा कलेक्शन में बेसिकली आप ज़्यादा तेज़ी से डाटा दे रहे हो फेसबुक पिक्सल डाटा अपना फेसबुक को, ताकि वो समझ पाए कि आपकी आइडियल ऑडियंस कौन है। ये आपको रखना है सी बी ओ पर, कैंपेन बजट ऑप्टिमाइजेशन पर। अब कैंपेन बजट ऑप्टिमाइजेशन पे एक सबसे बड़ा मसला ये होता है जो हम लोग देखते हैं कि अगर हमने दस एड सेट्स रखे हुए हैं तो दस में से फॉर एग्जांपल, अ, तीन एड सेट्स पे सबसे ज़्यादा स्पेंडिंग हो रही होगी, बाकी दो पे कम हो रही होगी, उस, आ, मज़ीद और दो होंगे जिस पे और, आ, बहुत कम कुछ पॉइंट्स में डॉलर स्पेंड हो रहे होंगे और बाकी तीन होंगे जिस पे ज़ीरो डॉलर स्पेंड होंगे। तो मतलब ये कैंपेन बेसिकली ये उनके बैक एंड पे एक अ-, अपना एआई होता है जो, अ, चीज़ों को अपने लिहाज से देख रहा होता है और मतलब बेसिकली स्पेंडिंग कर रहा होता है, राइट। सो हम ऐसा कैसे कर सकते हैं कि हम हर एड सेट को चांस देने के लिए एक, एक वो रख लें, एक रूल रख लें <clears throat> कि यार हर एड सेट, आ, भले से, आ, फेसबुक एआई किसी एक एड सेट पे ज़्यादा स्पेंडिंग करे, no problem with that, but for example अगर आपकी, मैंने यहाँ पे बोला हुआ है कि तो मिनिमम स्पेंड लिमिट जो आपने रखनी है हर एड सेट पे वो पाँच से पच्चीस डॉलर की रखनी है, ठीक है, depending on your budget, but सब पे अक्रॉस सेम रखनी होगी। अगर एक पे पाँच रखो तो सब पे पाँच रखो, ठीक है। अब लेट्स सपोज आप, आम, एक तरीका होता है जब आप सी बी ओ पे कैंपेन चला रहे होते हो, आप ऐसे नहीं करते, कर, कर सकते कभी भी कि सी बी ओ पे आपने दस एड सेट्स चलाए और आपने बोला दस डॉलर स्पेंड करूंगा मैं, तो वो दस डॉलर को स्प्लिट करेगा between, uh, uh, ten different ad sets, तो किसी भी एड सेट का फुल पोटेंशियल नहीं आएगा। The best way to do this is कि अगर आप दस एड सेट्स नहीं ऐड कर सकते, आप अपनी मिनिमम स्पेंड जो रखो ना पर कैंपेन, वो रखो, um, I would say ideally ten dollars के करीब, लेट्स सपोज टेन डॉलर्स रखा आपने। अब टेन इंटू आपने टेन करा तो हंड्रेड डॉलर्स बन गया पर डे, सही है। अब आपने मिनिमम स्पेंड की आपने लिमिट लगानी है। मैं आपको ये बता दूं कि मैं, हम लोग जो स्पेंडिंग करते थे अपनी कैंपेन्स के ऊपर पर डे हम लोग two three hundred five hundred dollar spend कर रहे होते थे, तो हमारी स्पेंडिंग बजट्स बहुत हाई थे। लेकिन मैं वैसे आपको बता रहा हूँ कि क्योंकि आपके थोड़े से रिस्ट्रिक्ट हो सकते हैं, बजट बजट कॉन्स्ट्रेंट्स हो सकते हैं कि नहीं हमें इतना एग्रेसिवली नहीं चलना, विच इज़ ओके। तो आप इसको टेन डॉलर्स स्पेंड के लिहाज से लेके चल सकते हो कि मिनिमम मैं पर डे हंड्रेड डॉलर स्पेंड करना चाह रहा हूँ। सी बी ओ पे आपने लगा दिया हंड्रेड डॉलर्स और आपने बोल दिया कि हर एड सेट पे मिनिमम स्पेंड लिमिट जो हो, जो मैंने आपको पिछली बार आपको ये दिखाई थी मिनिमम स्पेंड लिमिट, वेट, ठीक है, मिनिमम स्पेंड लिमिट जो हो वो मिनिमम मिनिमम फॉर एग्जांपल एक मिनट रुकिएगा, थ्री डॉलर्स हो या फाइव डॉलर्स हो। Actually it really depends on budget कि आप कितना रख सकते हो, ठीक है। अब अगर आपका बजट टेन डॉलर्स है तो मैं बोलूँगा फाइव डॉलर्स बेयर मिनिमम थ्री और मैक्सिमम फाइव तक आप रख लो, अगर आप पर ad set ten budget ten dollar spend करना चाह रहे हो। लेकिन ऑब्वियसली आप नहीं वो बता सकते टेन डॉलर्स, आपने उसको you you done the math in the way के आप सी बी ओ रन कर रहे हो और आपके दस एड सेट्स हैं, तो पर एड सेट आपने टेन डॉलर्स का हिसाब लगाया और आपने टोटल सी बी ओ पे हंड्रेड डॉलर्स दे दिए। अब वो एड सेट को अपनी मर्जी से अलॉट करेगा, लेकिन जैसे मैंने आपको बोला आप ऐसे नहीं कर सकते दस एड सेट्स लगाओ और आप टेन डॉलर्स लगा दो, ये अनजस्ट होगा हर एड सेट के साथ, बिकॉज वो अपना पोटेंशियल आपको दिखा नहीं पाएगा। तो पोटेंशियल डिटर्मिन करने के लिए आप हंड्रेड डॉलर्स रखोगे और हर एड सेट पर आप अपनी जो मिनिमम स्पेंड है वो लेट्स सपोज पाँच डॉलर रख लोगे। तो कुछ एड सेट्स होंगे जिस पर उसने पंद्रह डॉलर भी करा होगा, लेकिन कोई भी एड सेट ऐसा नहीं होगा जिस पर उसने पाँच डॉलर से कम करा हुआ हो, ठीक है। सो दिस वे हम हर एड सेट पे कुछ ना कुछ मिनिमम बजट ज़रूर स्पेंड कर रहे होते हैं, ठीक है। सो um, अब use cost per purchase as main metric. यहाँ पर आपका जो मेन मैट्रिक होगा, जो आपका मेन की परफॉर्मेंस इंडिकेटर होगा, वो होगा कॉस्ट कॉस्ट पर परचेज या परचेजेस, क्योंकि आप परचेजेस के ऊपर फोकस कर रहे हो। If number of purchases is equals to zero and ad spent is more than break even cost per purchase, pause the ad set or kill the ad set, kill the ad set or pause the ad set, whatever that is, ठीक है, याद रखिएगा। If the purchase is equals to zero, अगर परचेज आपकी ज़ीरो आई है या आपकी एड स्पेंड जो है वो आपकी ब्रेक इवन कॉस्ट से ज़्यादा है, ठीक है, मतलब उस प्रोडक्ट पे जो आपकी ब्रेक इवन कॉस्ट लग रही है, लेट्स सपोज आपकी ब्रेक इवन कॉस्ट यही हुई ना कि आपकी, आ, प्रोडक्ट बिके और आपकी जो जो आपको जो कॉस्ट पड़ रही है उस पर प्रोडक्ट पे वो, तो अगर वो उससे ज़्यादा है then you have to pause और किल द एड सेट, ठीक है। Can do the same with add to cart if trying to save to, uh, if you trying to save budget but less reliable KPI. मतलब ऐसी बात है ये इतना रिलायबल KPI नहीं हुआ, uh, जितना कि कॉस्ट पर परचेस हुआ आपका, ठीक है। एंड uh, क्या उसके अलावा क्या करना है हर एड सेट पे आपको, आपको, uh, कंट्री सेम सेलेक्ट करनी है। और जैसे मैं आपको बता रहा हूँ ज़रूरी नहीं है कंट्रीज मैंने यहाँ पे डाली हुई, just for the sake of example डाली हुई है। First single interest narrow to age gender if 100% sure about it, and, uh, otherwise leave it broad. Automatic placements and one day click. अगर आप सबसे नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे एड सेट पे तो आपके पास लिखा हुआ हो रहा कि कि, किस तरह आपने इसको जो है ना ऑप्टिमाइज करना है। Sorry, I think the first time जब आप इसको ऑप्टिमाइज करने जा रहे हो तो तब आपको ये ऑप्शन दे रहा होता है, ठीक है, कि आपको इसको 7 day window and 1 day click के ऊपर रखना है या 1 डे क्लिक पे रखना है। अगर आपका, आ, जो प्राइस पॉइंट है प्रोडक्ट पे जो आपने दिया हुआ है, if it is less than fifty dollars then keep it one day click view, one day click optimization, ठीक है, वन डे क्लिक ऑप्टिमाइजेशन। अगर it is more than fifty dollars then keep it 7 day click and 1 day view. ये एक ही पूरा है गया, 7 day click and 1 day view, ये उस पर ऑप्शन ले दिया हुआ होता है। ऐसा क्यों? क्योंकि जो प्रोडक्ट्स फिफ्टी डॉलर्स से कम के होते हैं उनको परचेज करना कंपैरेटिवली आसान होता है, लोग सिंगल डे में ही उसके ऊपर डिसीजन ले लेते हैं और उसको ख़रीदने चले जाते हैं। आप जो भी इसकी कन्वर्जन विंडो या एट्रीब्यूशन आप दोगे फेसबुक को, उस लिहाज से फेसबुक उस तरह के बंदे ढूंढ के लाएगा। अगर आपका प्रोडक्ट पचास डॉलर से कम का है तो इट इज़ हाईली लाइकली कि जो ख़रीदने वाले होंगे वो सेम डे में उसका डिसीजन लेके उसको ख़रीद लेंगे और उसी की वो ट्रैकिंग भी आपको अकॉर्डिंगली देगा। एंड आप अपना डिसीजन वहाँ पे, आ, बेसिकली, आ, आप फेसबुक को ये बता रहे होगे कि जो फर्स्ट डे में ही अपना इस तरह डिसीजन ले लेते हैं परचेज का, मुझे और ऐसे बंदे ला के दो। वेयर एज अगर आपका टिकट साइज फिफ्टी डॉलर से ज़्यादा का है then you have to go with 7 day click and 1 day view, ठीक है। um, या और, um, इसके अलावा ये कि स्पेंडिंग लिमिट्स का मैंने आप लोगों को बता दिया है। Winning ad set from, uh, creative from the initial test, और वो सब में सेम रखना है आपको। अगर आपके पास दो एड्स थे, सही है, तो आप दो रख लें, लेकिन फिर दो एड्स का मतलब ये है कि आपको जो भी आप स्पेंडिंग कर रहे हो उससे थोड़ी बढ़ा लो। अगर आप पर डे स्पेंडिंग हंड्रेड डॉलर्स कर रहे हो तो मैं बोलूँगा आप एटलीस्ट वन फिफ्टी, फिफ्टी डॉलर्स कर लो, ठीक है। अगर आपका वन विनिंग एड निकल आया है तो फिर चले ठीक है, बस आप उसको कंटिन्यू कर लो with your next campaign, because then again मैं आपको वही बोल रहा हूँ, अनजस्ट हो सकता है किसी पर्टिकुलर, uh, एड के साथ।
Then comes the initial data collection single interest, ठीक है। You can do this before single interest if you want, uh, if you want video view rule uh, if you want and video rule, video view rule com, uh, complies, ठीक है। मैं आपको और ज़्यादा डिटेल में बताऊँ। Once you reach more than 2000 views, 95% video views on your best creative, you can check using the ads manager column. अभी अभी दिखा देता हूँ, create 95% video views look alike, ठीक है। मैंने आप लोगों को वीडियो व्यूज़ का एक कॉलम बना के दिया था, ये वाला, ठीक है। अब आप ये देख सकते हैं इस पर्टिकुलर वीडियो को 254 लोग देख चुके हैं, ठीक है। तो अब आपने क्या करना है, आप जब ये पर्टिकुलर मैट्रिक 2000 पे पहुंचे, फिर आपने बैक एंड पे लुकअलाइक पे जाना है और लुकअलाइक पे जाके आपने दो इस वीडियो को, इस पर्टिकुलर वीडियो को, वो आपको थंबनेल भी दिखा रहा होगा इस पर्टिकुलर, और ये भी बता रहा होगा इस पर्टिकुलर वीडियो के टोटल व्यूज़ कितने हैं, इस पर्टिकुलर वीडियो के आपने लुक अलाइक बनाने हैं, ठीक है। ये चीज़ आपने भूलनी नहीं है, एक बात। दूसरी बात, आम, आपने उन लुक अलाइक्स को आपने जो बनाना है वो आपने ऐसे बनाना है 0 to 1%, 1 to 2%, 2 to 3%, 3 to 4%, 4 to 5%, ठीक है। इस तरह आपने लुक अलाइक बनाने हैं और उन लुक अलाइक्स को आपने ट्रीट कैसे करना है वो मैं आपको बताता हूँ। एक मिनट रुकिएगा, ये मैंने एक एग्जांपल बनाई हुई है, ठीक है। ये देख रहे हैं आप जीरो टू, ये बेसिकली 0 टू 1% है, मैं इसको रीनेम कर देता हूँ। ये 0 टू 1% है, ठीक है। ये 1 टू 2, फिर, अ, 2 टू 3, फिर 3 टू 4, फिर 4 टू 5। अब मैंने बनाया कैसा है ये मैं आपको दिखाता हूँ। 1 टू 2% जो मैंने बनाया है, 0 टू 1% बनाया है, उसमें मैंने ऐड कर दिया है कि, अ, कनाडा और, अ, जी, अ, ग्रेट ब्रिटेन की 1% ऑडियंस जो है इसमें ऐड हो, ठीक है। 1 टू 2% में मैंने क्या किया है, 1 टू 2% ऐड करा और 1% मैंने उसमें से माइनस कर दिया, मतलब 0 टू 1% मैंने उसमें से माइनस कर दिया। फिर उसके बाद मैंने थ्री टू फोर पर, सॉरी, फिर उसके बाद टू टू थ्री परसेंट बनाया, टू टू थ्री परसेंट मैंने ऑडियंस ऐड करी, इंक्लूड और एक्सक्लूड कर दी मैंने उसमें से 1 टू 2% एंड 1%। इसी तरह फिर मैंने 3 टू 4 बनाया, 3 टू 4 में से 3 4 को ऐड करा, 1%, 1 टू 2% एंड 2 टू 3% को एक्सक्लूड करा, एंड सो एंड सो फोर्थ आप अप टू 5% तक इस तरह करते हुए जाओगे, ठीक है। इस पे आप कोई भी, जब आप लुक अलाइक बनाओगे तो आपने कोई भी, um, this is the third phase basically, आपने कोई भी एड स्पेंड लिमिट नहीं लगानी, याद रखिएगा इस बात को, एड स्पेंड लिमिट नहीं लगानी। आपने सीबीओ को एज इट इज छोड़ देना है और आपने बोलना है CBO you are my best decision maker right now and just go ahead with it. मैंने आपको अच्छा खासा डेटा दे दिया है, मैंने आपको अच्छा खासा डेटा पहले दो फेजेस से दे दिया है, initial, uh, create, creative sandbox campaign and data collection या data sandbox campaign. This is basically, uh, में आप लोग को जो है, अब आप लोग को पता चल गया आपकी ऑडियंस क्या है, आपने लोकलाइक्स बना लिए हैं, सब कुछ कर लिया है।
अ, अब आप लोग को लुकअलाइक्स जो आपने बनाए हैं उसके ऊपर आपने एड्स चलाने हैं, और जो आपका सबसे बेस्ट, जब आप एड्स चलाना शुरू करोगे ना इस तरह लुकअलाइक के ऊपर, तो आपको कोई, आपको एटलीस्ट तीन दिन तक, तीन दिन तक उन एड्स को हाथ मत लगाओ। डोंट टेक अ डिसीजन। मतलब जाहिर सी बात है, देखें, if you, I am, I am under the impression कि अगर आप लुक अलाइक के फेज़ तक पहुँचे हो तो उससे पहले वाला फेज़ आपका अच्छा गया है और आपने परचेजेस स्कोर करी हैं, तभी आप लुक अलाइक की तरफ आए हो, ठीक है। ये भी एक इटसेल्फ एक चीज़ डिटर्मिन करती है कि आपको लुक अलाइक की तरफ कब आना है। अगर आपके लुक अलाइक आने से आप लुक अलाइक पे जंप कर जाते हो रिगार्डलेस कि आपकी परचेजेस आई, आई हैं या नहीं आई हैं, बस 2000 वाला रूल आपने, आ, अप्लाई करा कि 2000 व्यूज़ आपके 95% हो गए, कोई फ़ायदा नहीं है आपका। अगर आपकी परचेजेस नहीं आ रही तो प्रॉबेबली आपको यहीं पर रुक जाना चाहिए था, ठीक है। और आपको you have to rethink your whole campaign और you have to change your product. Look alike पे आप तब आएँ जब आपको फील हो कि हाँ मेरे पास सेल्स आ रही हैं, मेरी सेल्स बेहतर हो सकती हैं, मैं इसका लुक अलाइक बना लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पे आपने लुक अलाइक बना दिया और आपने वही एड सेट कंटिन्यू करा और आपने अप टू 5 एड सेट्स बना दिए और जिस तरह मैंने आपको पूरा अभी दिखाया है उस तरह आपने कर लिया। इंटरेस्ट सैंडबॉक्स एंड, uh, इसको इंटरेस्ट सैंडबॉक्स कैंपेन भी बोलते हैं हम लोग। Uh, campaign budget, uh, number of ad sets ten to fifty dollars per ad set हम लोग, uh, वैसे कोई ए बी ओ नहीं है ये, बट हम अपना फार्मूला इसी तरह रख रहे होते हैं कि लेट्स सपोज अगर आप चाह रहे हैं कि फिफ्टी डॉलर्स पर एड सेट लगे तो फिफ्टी इंटू फाइव तो टू फिफ्टी डॉलर्स पर डे की स्पेंडिंग होगी। फिर आप सी बी ओ पे रखोगे, फिर वो अपने लिहाज से खुद अलॉट करेगा बजट्स, लेकिन आप बजट हेल्दी दोगे और हेल्दी देने का तरीका ये है कि या तो आप उसको ऐसे रखोगे कि ten dollars into five ad sets हैं तो फिफ्टी डॉलर्स पर डे हो गया, या तो फिफ्टी डॉलर्स अगर आपकी पर डे पर एड सेट आप लगाना चाह रहे हो तो फिफ्टी इंटू फाइव हो गया, ठीक है। Um, फिर उसके बाद आ जाता है let the campaign optimize and don't pause ad sets, usually start slow and optimizes in a day 2 और 3। जैसे मैंने आपको बताया कि लुक लाइक एड्स के साथ you have to wait 2 to 3 days until it starts generating some results. And if a campaign spend is more than 2 times of the break-even cost per purchase with no purchases, pause the campaign right there. ठीक है, मतलब pause the ad set, that's first the ad set, और अगर पूरी कैंपेन ही इस तरह परफॉर्म करिए then just, uh, pause the campaign अगर आपके पास कोई रिजल्ट्स आ ही नहीं रहे, ठीक है। Select lookalike, uh, select lookalike in custom audience section and leave everything else broad, automatic placements, one day click और वही सारी चीज़ें हैं, बाकी सारी चीज़ें वही हैं, ठीक है। Winning creative from initial test, multiple winning creatives would also work. What that means is, जो मैंने आपको पहले बताया था <clears throat> कि लेट्स सपोज अगर आपके पास क्रिएटिव सैंडबॉक्स कैंपेन से एक से ज़्यादा कोई ऐसे क्रिएटिव्स निकलते हैं या वीडियोस निकलते हैं जिसका आपको शक है और आपको ये है कि यार शायद ये भी अच्छे चल जाएं, तो आप उनको भी इस लुक अलाइक में ऐड कर सकते हो, ठीक है।
Then troubleshooting point, um, this is where कि अगर आपको सेल्स नहीं आ रही और you are losing your mind and you like कि यार मैं क्या करूं, ठीक है। At this point, if you have tested 3 plus good creatives and haven't identified any profitable audiences, the problem is most likely your offer, offer or the product itself. मतलब हो सकता है कि वो सैचुरेटेड प्रोडक्ट हो, ठीक है। Identify where the drop off is happening. View reading data lesson for troubleshoot, uh, troubleshooting the advice. Um, you have, you also have to, uh, go through your whole customer journey on the website. You have to, uh, go through your data, uh, data that is, that has been generated from your previous campaign. आपको बैठ के देखना पड़ेगा क्या data generate हुआ हुआ है, कहाँ पे ड्रॉप ऑफ्स आ रहे हैं, क्या क्लिक थ्रू रेट बहुत, uh, गिर गया है या क्या हुआ है आपकी वेबसाइट पे जो है लोग फ़ौरन बाउंस ऑफ कर रहे हैं, कहाँ पे मसला है, क्या कहीं चेकआउट का मसला है, क्या आपका पेमेंट मेथड सही से इंटीग्रेट नहीं हुआ हुआ, या आप कोई चीज़ भूल गए हो, क्या आपने कहीं बहुत हाई, आम, लोग आजकल जो है ना फ्री शिपिंग रख लें, शिपिंग की जो प्राइस होती है वो अपनी प्राइस में ही इंक्लूड कर लेते हैं। तो, आ, कहीं ऐसा तो नहीं है कि आपने शिपिंग रखी हुई है बहुत हाई कि वो जाते हैं ऐड टू कार्ट करते हैं, लेकिन ऐड टू कार्ट के बाद वो चेकआउट परचेस नहीं कर रहे, इस वजह से क्योंकि वो देखते हैं कि बहुत हाई शिपिंग कॉस्ट है एंड you know what कि प्रोडक्ट अच्छा था लेकिन इतनी हाई शिपिंग कॉस्ट के साथ I am not buying the product. Probably have to work on your offer, either work on fixing it before opening more on testing audiences, otherwise you will likely lose money. जैसे मैंने बोला, if there is nothing left to improve, consider switching to products and starting over. ठीक है, तो just rem-, uh, remember these points. Um, and Facebook ad strategy, ये वही पूरी मैंने आप लोग को ad strategy बताई है जो मैंने अभी आप लोगों को ऊपर बताई थी कि ये सारे फेजेस से आप लोग को गुजरना है। एक बार जब आप डेटा ड्रिवन से निकल गए, ठीक है, then comes the creative optimization part, जहां पे आप अपना प्रोडक्ट किसी एजेंसी को दो या खुद से बनवाओ अपनी प्रॉपर वीडियो, पर्सनलाइज्ड वीडियो, ठीक है। और then you can also go towards, um, outsourcing solutions. अगर आप अली एक्सप्रेस पे काम कर रहे थे तो आप जो है ना अपने उस, uh, शिपिंग टाइम्स को कम करके ब-, 20 दिन का था, 30 दिन का था, कम करके 7 दिन पे ले आओ। आप सीजे ड्रॉप शिपिंग वीओ से बात करो, बाकी जो मैंने पूरी लिस्ट बताई थी आप लोग को, उनसे बोलो कि मुझे ये पूरा प्रोडक्ट अरेंज करके दो, सही है, सोर्स करवा के दो। और देन सीजे ड्रॉप शिपिंग वाले यूजली आपसे 70% अपफ्रंट मांगते हैं, 30% वो अपनी जेब से भरते हैं, या 60% मांगते हैं, 40% अपनी जेब से भरते हैं। और फिर वो प्रोडक्ट अपने वेयर हाउस में करके रखेंगे यूएस के, और जैसे ही कोई ऑर्डर आएगा तो वहीं से शिप कर देंगे। जिसमें कुछ लोग ये बोलते हैं कि 4 से 5 दिन में लगता है, 3 दिन लगते हैं, 5 दिन लगते हैं प्रो-, प्रोडक्ट पहुंचने में, कुछ लोग बोलते हैं 7 दिन लगते हैं, लेकिन इससे ऊपर यूजली नहीं लगते। और, um, I guess that's pretty much it. और, अ, साथ में आप उस पर अपनी, अगर बहुत ज़्यादा आपकी अच्छी सेल्स आ रही है, मार्जिन्स अच्छे हैं, तो लोग अपनी उस पर जो है ना ब्रांडिंग या कुछ एम्बेड भी करा देते हैं लोगों, और पूरा मतलब पर्सनलाइज पैकेजिंग वगैरह सोल्यूशन पे भी चले जाते हैं। I won't go into detail with that right now because अभी तो फ़िलहाल ये ज़्यादा फोकस है। एंड क्या करना है, मतलब अगर सवाल ये है कि अगर आपकी सेल्स बहुत अच्छी आ गई हैं और आपने स्केल भी कर लिया, आपने क्रिएटिव सैंडबॉक्स करा, फिर आपने डाटा सैंडबॉक्स करा, फिर आपने इंटरेस्ट सैंडबॉक्स करा, आपने उस पर मजीद लोकलाइक्स कर लिए, आपने स्केल करा उस-, उसको, और आप बोलते हैं कि यार you know what, मुझे और स्केल करना है but I feel like I am locked right now और मुझे और ऑडियंसेस नहीं मिल रही। मतलब मैं लोकलाइक ऑडियंसेस ज़रा थोड़ी सी वार्म ऑडियंसेस होती हैं तो वो ज़्यादा आराम से they are prone to convert even more. मतलब they are not the ones who have clicked your on your ad और have converted before, but they are very closely related, uh, to in buying your product. तो अब मैं क्या करूँ, मज़ीद स्केल करनी है। Launch a new campaign for each lookalike type once you get enough data of 500 events और मोर, ठीक है। Uh, एंड, uh, I guess यहाँ पे थोड़ा सा मैंने वो मिक्सअप कर दिया चीज़ों को। This was initial data collection, लेकिन मैंने आप लोगों को पूरा प्रोसेस बिल्कुल सही समझाया है, ठीक है। This is the data driven targeting. Launch a new campaign. अब आपको जो लुकअलाइक बनाना है, जब आपके परचेजेस 500 से ज़्यादा हो जाएं या आपके ऐड टू कार्ट 500 से ज़्यादा हो जाएं, फिर उसके बाद आपने लुकअलाइक बनाना है। इवन आपके कंटेंट व्यूज़ अगर 500 से ज़्यादा हो जाए तो आप उसके भी लुकअलाइक बना सकते हो। लेकिन जो इवेंट सबसे ज़्यादा आपके परचेज के क्लोज होगा ना, उसके लुकअलाइक सबसे ज़्यादा एफिशिएंट बनने के चांसेस सबसे ज़्यादा होते हैं। Same structure as the 95% video view rule, uh, आपका अप्लाई होगा lookalike setup uh, shown earlier. Let campaign optimize and don't pause ad sets. Usually start slow and optimizes a day in a day 2 or 3. If a campaign spend is over the break-even cost per purchase with no purchases, pause the campaign there and then. And lastly, once you find two to two to three consistently profitable lookalike types, you are ready for super lookalikes scaling. And this is where आपको फील होगा कि मैं एक जगह बंद नहीं हो गया lookalikes के बाद. Then comes the super lookalikes. Um, super lookalikes के ऊपर मैं आपको मज़ीद ज़्यादा इन डिटेल बात बताऊंगा। कोई ऐसी, uh, कोई देन अगेन कोई रॉकेट साइंस नहीं है, लेकिन हम इसको सुपर लुकअलाइक्स किसी वजह से बोलते हैं, वो क्या है मैं इंशाल्लाह आपको अपकमिंग सेक्शंस में बताऊंगा फिर इस बारे में। I hope, uh, this will benefit you in starting your campaigns for Shopify dropshipping or, uh, starting your campaigns for your clients. मैं trust me, even, uh, it's not even about Shopify dropshipping. This whole process can be tested out in any kind of product or brand regardless of कि मैं पाकिस्तान में बैठा हुआ हूँ, पाकिस्तान में अपना कोई प्रोडक्ट चला रहा हूँ या बाहर कर रहा हूँ या क्या, this works like a charm and I hope this helps and good luck to you guys then इंशाल्लाह फिर let's um, um, I just look forward कि आप नेक्स्ट सेक्शन अटेंड करो और मज़ीद इस पूरे मॉड्यूल को कंप्लीट करो। Thank you.